हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Polity, Geography, History, Economics और HP GK के जो के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो मेनली प्रीवियस HPSSC के एग्ज़ाम में पूछे गए थे। तो फ्रेंड्स, ये क्वेश्चंस आपको आने वाले HPSSC के एग्ज़ाम जो हैं, HP secretariat clerk, JOIT, lineman, electrician और जितने भी एग्ज़ाम अभी कंडक्ट किए जाएंगे H P S C, HPSSC Hamirpur द्वारा, उन सभी एग्ज़ाम में ये क्वेश्चंस आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। तो ये इन जितने भी क्वेश्चंस के मैं आपको आंसर बताऊंगा वो फाइनल आंसर की के अकॉर्डिंग बताऊंगा जो HPSSC Hamirpur ने जारी की थी। तो ये क्वेश्चंस आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपने वीडियो पे एंड तक, वीडियो के एंड तक बने, एंड तक बने रहना है। तो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहले जो क्वेश्चन चलते हैं वो HP GK के क्वेश्चन चलते हैं। इसमें बोला गया कि 2011 की जनगणना के अनुसार हिमाचल के किस जिले में सर्वाधिक दशकीय वृद्धि दर है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। As per census 2011 which district has highest decadal growth rate in Himachal Pradesh. तो सब, सबसे ज़्यादा जो दशकीय वृद्धि दर है वो किस डिस्ट्रिक्ट की है? ये ऊना डिस्ट्रिक्ट की है। किसकी? ऊना डिस्ट्रिक्ट की। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगर आपसे पूछा जाए कि कितनी जो दशकीय वृद्धि दर है वो आपकी है 16.26%। ये सबसे ज़्यादा जो है दशकीय वृद्धि दर ऊना डिस्ट्रिक्ट की है। तो ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है, इसमें बोला गया कौन सा जिला मुख्यालय हिमाचल प्रदेश में सबसे निम्न तुंगता पर स्थित है? Which district headquarter is located at the lowest altitude in Himachal Pradesh. तो बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला प्रश्न है, इंद्रासन पर्वत शिखर हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो Indrasan mountain peak is located in which district of Himachal Pradesh. तो ये आपका कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगर आपसे पूछा है कि इसकी हाइट कितनी है तो 6220 मीटर जो है वो इसकी हाइट है। किसकी? इंद्रासन माउंटेन पीक जो है वो कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में है। अगले प्रश्न पे चलते हैं, लालूनी जोत हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो Laluni Jot is located in which district of Himachal Pradesh. तो ये लाहौल स्पीति डिस्ट्रिक्ट में है। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगर आपसे पूछा जाए कि इसकी हाइट कितनी है, इसकी है 5440 मीटर जो है वो इसकी हाइट है। किसकी? लालूनी जोत, ये लाहौल स्पीति डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। अगला प्रश्न है, कालिका कुंड पानी का स्रोत हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? Kalika Kund water spring is located in which district of Himachal Pradesh. तो ये आपका चंबा डिस्ट्रिक्ट में है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। ये ठंडे जल का स्रोत है। तो कालिका कुंड पानी का स्रोत जो है वो आपका हिमाचल के चंबा डिस्ट्रिक्ट में है। अगला प्रश्न है, किस वर्ष गुरु गोविंद सिंह ने मंडी की यात्रा की थी? तो in which year Guru Gobind Singh visited Mandi. तो गुरु गोविंद सिंह जी ने जो जी ने मंडी की जो यात्रा की थी वो 1685 में की थी। कब की थी? 1685 में की थी। और सिद्ध सेन के शासनकाल में वे मंडी आए थे। कब आए थे? सिद्ध सिद्ध सेन के शासनकाल में वे मंडी आए थे। ये भी आपसे पूछ सकते हैं। अगला प्रश्न है, बिलासपुर में कौन सा आंदोलन हुआ था? तो which movement took place in Bilaspur. तो झुग्गा आंदोलन जो था वो आपका बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट में हुआ था। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अमरचंद के शासनकाल में बिलासपुर के मेड़वी में झुग्गा आंदोलन हुआ था।
और धामी आंदोलन कहाँ हुआ था? ये आपका हलोग में हुआ था और पजौता हुआ था आपका सिरमौर डिस्ट्रिक्ट में उन्नीस सौ बतालीस में। अगला प्रश्न है the old name of Nalagarh was. तो नालागढ़ का पुराना नाम क्या था? ये ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। इनमें से कोई नहीं। जो नालागढ़ का पुराना नाम था वो आपका हिंडूर था। क्या था? हिंडूर जो था वो नालागढ़ का पुराना नाम था। अगर आपसे पूछा जाए कि सुंदरनगर का प्राचीन नाम क्या था, ये बानेर था। नालागढ़ का हिंडूर, सराहन का शोणितपुर था, बैजनाथ का किरग्राम, किन्नौर का चीनी, नूरपुर का धमेरी और ऊना का जसवां। ये आपने सभी ने इन क्वेश्चंस के शॉर्ट फॉर्म में नोट्स जरूर बना लेने हैं। अगला प्रश्न है कौन सा, अगला प्रश्न है इसमें बोला गया कि इस क्वेश्चन में बोला गया कि निम्नलिखित में से किसने 1965 में मास्टर क्राफ्टमैन राष्ट्रीय पुरस्कार प्राप्त किया था? तो which of the following received the national award for master craftsman in 1965। तो महेशी देवी जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है डिक्की डोलमा हिमाचल प्रदेश के किस जिले से संबंध संबंधित है? Dicky Dolma belongs to which district of Himachal Pradesh. तो डिक्की डोलमा जो है आपके कुल्लू डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करती हैं। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगर आपको पता होगा डिक्की डोलमा जो है वो हिमाचल प्रदेश की एवरेस्ट पर चढ़ने वाली सबसे कम उम्र की महिला महिला पर्वतारोही है। अगला प्रश्न है कौन हिमाचल प्रदेश का प्रथम न्यायिक न्यायिक आयुक्त था? Who was the first judicial commissioner of Himachal Pradesh. तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर डी है, जे एन बनर्जी जो है वो हिमाचल प्रदेश के प्रथम न्यायिक आयुक्त थे। अगर आपसे पूछा जाए कि एम एच बेग कौन थे, ये फर्स्ट चीफ जस्टिस थे। एच एस ठाकुर जो थे वो first chairman of H P administrative tribunal थे और टी बी आर टाटाचारी जो थे वो फर्स्ट लोकायुक्त थे। अगला प्रश्न है मंडी जिले में विधानसभा निर्वाचन क्षेत्रों की कुल संख्या कितनी है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर डी है, इनमें से कोई नहीं। अगर आपको पता है कि कि मंडी जिले में विधानसभा निर्वाचन क्षेत्रों की कुल संख्या कितनी है, ये आपकी है दस सीटें जो हैं विधानसभा की हैं मंडी डिस्ट्रिक्ट में। अगला प्रश्न है राज्य कृषि प्रबंधन विस्तार प्रशिक्षण संस्थान हिमाचल प्रदेश में कहाँ पर स्थित है? State agriculture management extension training institute is located at which place in Himachal Pradesh. तो ये आपका मशोबरा में है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला है Kol dam, the Kol dam hydro hydro power plant is built across which river. तो कोल बांध जल विद्युत परियोजना जो है वो किस नदी पर निर्मित है? ये आपकी सतलुज नदी पर निर्मित है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। इसकी जो कैपेसिटी है वो आपकी 800 मेगावाट है और बिलासपुर सतलुज नदी पर है। एनटीपीसी द्वारा ये निर्मित रूस की सहायता से निर्मित परियोजना है। कौन है? कोल डैम जो परियोजना है। अगला प्रश्न है बुर्रा नृत्य हिमाचल प्रदेश के किस जिले में किया जाता है? तो Burra dance in is performed in which district of Himachal Pradesh. ये आपका सिरमौर डिस्ट्रिक्ट में किया जाता है बुर्रा नृत्य जो है। अगले प्रश्न जो है वो ये आपके history के हैं। दसराज्ञा लड़ाई किस नदी के तट पर लड़ी गई थी? The Dasaragya war was fought on the banks of which river. तो दसराज्ञा की जो लड़ाई हुई थी वह आपकी रावी नदी के तट पर लड़ी गई थी। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। आपने कमेंट सेक्शन में बताना है ये किन के बीच ये लड़ाई लड़ी गई थी।
अगला है, प्रथम बौद्ध संगति का संरक्षण किस शासक ने किया था? The first Buddhist council was patronised by which ruler? तो अजात शत्रु जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, इब्न इब्न बतूता एक सुप्रसिद्ध यात्री किस देश के थे? The Ibn Battuta a famous traveller belong to which country? तो इब्न बतूता एक प्रसिद्ध सुप्रसिद्ध यात्री थे जो वो आपके मोरक्को देश के थे। किसके? मोरक्को देश के थे। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है, चौसा की लड़ाई किन के बीच लड़ी गई? तो battle of Chausa took place between. तो चौसा की जो लड़ाई थी वो आपकी शेरशाह और हुमायूं के बीच लड़ी गई थी, पंद्रह सौ उनतालीस में लड़ी गई थी। कब? पंद्रह सौ उनतालीस में लड़ाई लड़ी गई थी शेरशाह और हुमायूं के बीच। अगला प्रश्न है, किसने आत्मीय सभा का प्रारंभ किया? Who started आत्मीय सभा? तो आत्मीय सभा का जो प्रारंभ किया था वो राम राम मोहन राय ने किया था। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है, नॉर्वेस्टर किस देश की स्थानीय पवन है? तो nor'wester is the local wind of which country? तो ये आपकी न्यूजीलैंड देश की है। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नॉर्वेस्टर जो है वो आपकी न्यूजीलैंड की स्थानीय पवन है। अगला है, कौन सा सबसे गहरा महासागर है? Which is the deepest ocean? तो प्रशांत महासागर जो है, पैसिफिक ओशन जो है वो आपका डीपेस्ट ओशन है। अगला प्रश्न है, डायमंड का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? Which is the largest producer of diamond? तो डायमंड का जो सबसे बड़ा उत्पादक देश आपका रसिया है। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। और रूस की जो राजधानी है वो आपकी मास्को है। अगला प्रश्न है, भारत किस देश के साथ सबसे लंबी सीमा साझा करता है? India shares longest boundary with which country? तो बांग्लादेश के साथ सबसे सबसे लंबी सीमा साझा करता है भारत। कितनी करता है? ये करता है आपकी चार हज़ार छियानवे किलोमीटर। कितनी? चार हज़ार छियानवे किलोमीटर जो है वो आपकी बाउंड्री शेयर करता है भारत बांग्लादेश के साथ। अगला प्रश्न है, कौन सी भारत की प्राचीनतम पर्वत श्रृंखला है? तो अरावली जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। Which is the oldest mountain range in India? तो अरावली जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है, Digboi oil refinery is located in which state? तो डिगबोई ऑयल रिफाइनरी जो है वो आपकी असम स्टेट में है। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान की कौन सी अनुसूची नगर पालिकाओं से संबंधित है? तो which schedule of Indian constitution deals with municipalities? तो <clears throat> कौन सी अनुसूची है जो नगर पालिकाओं से संबंधित है? इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर डी है, इनमें से कोई नहीं। बारहवीं अनुसूची, जो बारहवीं अनुसूची है वो आपकी नगर पालिकाओं से संबंधित है। कौन सी? बारहवीं जो अनुसूची है उससे नगर पालिका नगर पालिकाओं से संबंधित है। ऑप्शन नंबर डी जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है, इसमें ऑप्शन नहीं है तो बारहवीं अनुसूची आपने ये नोट कर लेना है। अगर आपसे पूछा जाए कि ग्यारहवीं जो अनुसूची है वो आपकी पंचायत से है। अगला प्रश्न है, what is the meaning of the writ mandamus? तो परमादेश यानी कि मैंडामस याचिका का अर्थ क्या होता है? इसका होता है हम आदेश या we command. Option number B इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है, राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष कौन होता है? Who is the ex officio chairman of Rajya Sabha? तो उपराष्ट्रपति जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है, ये राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Goods and service tax GST कब लागू हुआ? तो the goods and service tax has been implemented from, तो ये हुआ था आपका एक जुलाई दो हज़ार सतारह से। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। इसमें बोला गया कि Union Trust of India was set up in which year. तो यूनियन ट्रस्ट ऑफ इंडिया की जो स्थापना हुई थी वो किस वर्ष हुई थी? ये आपकी उन्नीस सौ चौंसठ में हुई थी। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। यूनियन ट्रस्ट ऑफ इंडिया यानी कि यूटीआई की जो स्थापना हुई थी वो उन्नीस सौ चौंसठ में हुई थी और इसका जो मुख्यालय है वो आपका मुंबई में है। अगला प्रश्न है, इसमें बोला गया कि निम्नलिखित में से किसके द्वारा पोलियो होता है? Polio is caused by which of the following. तो पोलियो जो होता है वो आपका वायरस के द्वारा होता है, विषाणु के द्वारा। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में बस इतना ही। आज हमने Geography, Polity, History, Economics और एचपीजी के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस किए जो previous H P H P S S C exam में पूछे गए थे। तो ये सभी क्वेश्चंस आपको आने वाले H P secretariat clerk, J O I T, lineman, electrician और जितने भी एग्ज़ाम का शेड्यूल HPSSC Hamirpur ने जारी किया है उन सभी एग्ज़ाम में ये क्वेश्चंस आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। तो फ्रेंड्स I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर दें। तो thank you friends.